भारतीय कानून सभी लोगों पर बराबर लागू होते हैं या कुछ अलग तरीके से लागू होते हैं? ऐसा ही केस है Shah Bano Case, जो political तौर पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, बहुत बार उसका नाम आता है। ये जजमेंट है 1985 का। बात ये थी कि Shah Bano के पति ने उनको तलाक दे दिया था और जो उनको maintenance मिल रहा था वो बंद कर दिया था उन्होंने। उनके पति एक लॉयर थे। ये केस जाता है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में बात ये होती है कि क्या सुप्रीम कोर्ट या भारतीय संविधान का कोई कानून personal laws के डोमेन में भी कोई बात कह सकता है या नहीं कह सकता। इस तरह की बातें इस केस में बाहर आती हैं और सुप्रीम कोर्ट कहता है कि महिला का जो अधिकार है वो आगे है personal laws से। और इस केस को
Shah Bano Case नाम तो आपने सुना होगा, एक ऐसा केस जिसने भारतीय राजनीति को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया और ना सिर्फ भारतीय राजनीति को, जो सुप्रीम कोर्ट का डोमेन है विमेन राइट के संबंधित और Muslim personal laws को लेके, Uniform Civil Code को लेके, वो सारी बातें इस केस से प्रभावित होती हैं। दोस्तों देखने की कोशिश करते हैं Shah Bano Case. मेरा नाम है संदीप सिंह और आज शुरू करते हैं इसके बैकग्राउंड से। हुआ क्या था, 1985 में सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आता है मोहम्मद अहमद खान वर्सेस Shah Bano में, जो एक लैंडमार्क केस है Uniform Civil Code के बारे में, पर्सनल लॉज के बारे में, इक्वलिटी, वीमेन राइट के बारे में, और इस केस पे पॉलिटिक्स भी बहुत होती है, तो इस वजह से भी फेमस है। ये केस संबंधित है मुस्लिम, अ, जो वीमेन होती हैं उनकी राइट टू एलिमनी के बारे में, जो तलाक के बाद उनको पैसा मिलता है उसके बारे में, और जो Section 125 है कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर उसके बारे में संबंधित है ये केस। इसके बैकग्राउंड में अगर हम जाते हैं तो देखते हैं कि Shah Bano एक, अ, 62 साल की महिला थी जिनके 5 बच्चे थे और उनको उनके पति ने तलाक दे दिया था, और पति खुद वकील थे, वो इंदौर के आसपास के रहने वाले थे, और तलाक दिया था 1978 में। ये केस जब सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो ये कहा जाता है कि जो एक पर्टिकुलर पीरियड होता है उस पीरियड में पति ने जो एलिमनी था, जो पैसा maintenance का अलाउंस दे रहे थे 200 रुपये पर मंथ, वो उन्होंने देना बंद कर दिया था और इसकी वजह से ये मामला कोर्ट में जाता है। अब Shah Bano ने एक पिटीशन डाली Section 125 CrPC के तहत लोकल कोर्ट इंदौर में, और उन्होंने maintenance लेने की कोशिश करी अपने हस्बैंड से, एक्स हस्बैंड से। कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया वो था कि आपको 25 रुपए पर मंथ देना पड़ेगा Shah Bano को। Shah Bano ने इस चीज़ से एग्री नहीं करा, उन्होंने अपील करा सुप्रीम कोर्ट के पास कि मुझे हायर maintenance चाहिए, और एक्स हस्बैंड ने यह आर्ग्यू करा कि शरिया लॉ के हिसाब से उन्हें ऐसा कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी भी इद्दत पीरियड चल रहा है। अब इसमें कुछ ध्यान से देखते हैं कि देखिए, तलाक होने के बाद जो भारत के संदर्भ में और अलग-अलग देशों के संबंध में पब्लिक और प्राइवेट के बारे में आप जानते होंगे कि स्टेट कहाँ तक लोगों की ज़िंदगी में प्रेजेंट रहेगा, स्टेट क्या-क्या डिसाइड करेगा, लोगों के राइट कितने हैं। तो उस डोमेन में पर्सनल लॉज होते हैं जहाँ पे ये माना जाता है कि वहाँ पे लोग अपने हिसाब से शादी का मैटर है या कुछ मैटर है वो अपने कानून के हिसाब से, अपने धर्म के हिसाब से कर सकते हैं। तो वो पर्सनल लॉज वाला जो अंडरस्टैंडिंग होता है वो होता है। सवाल ये था कि क्या CrPC Muslim personal laws को डोमिनेट करेगा, ऊपर जाएगा और महिला के अधिकारों को प्रोटेक्ट करेगा, या भारत का जो कानून है वो पर्सनल लॉज को रिस्पेक्ट करता है क्योंकि तो उसके बीच में नहीं जाएगा।
कानूनी तौर पे देखा जाए तो ये टेक्निकल सवाल था, इसमें भी जुडिशियल एक्टिविज्म इन्वॉल्व है और इसको उस तरह से देखने की कोशिश कीजिए। एक तरफ CrPC है जो विमेन राइट बचाने की कोशिश करता है कि जब भी आपके साथ कुछ गलत होता है आपको पैसे maintenance के बारे में है। दूसरे साइड मुस्लिम शरिया लॉ है जो प्रोटेक्टेड है personal law से कि personal law है, इसलिए उसी के हिसाब से कानून चलेगा। अब सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आता है वो जजमेंट आपको देखना है कि जो जजमेंट है वो कहते हैं कि ex-husband ने बोला है कि जो शरिया लॉ है वो उसके हिसाब से जो इद्दत पीरियड होता है, इद्दत पीरियड एक ऐसा पीरियड होता है जब आपकी शादी किसी से आपने तलाक ले लिया हो और नए किसी इंसान से शादी ना की हो और आपके हस्बैंड की डेथ ना हो, ये इन दोनों के बीच में, मतलब अगर डेथ हो गई है तो डेथ के पहले वाला टाइम और या तो नए जो आप, अ, शादी करने वाले हैं उसके पहले वाला टाइम, एक, अ, ट्रांजिशन पीरियड होता है जहां पे आपको शाद-, नई शादी करने से पहले उतना मतलब टाइम बिताना होता है, तो उसमें वो maintenance की बातें कर रहे हैं। अब इस जजमेंट में जो verdict है वो कहता है कि जो Section 125 है CrPC का वो सब में लागू होता है और किसी भी religion पे लागू होता है। तो ये पर्सनल लॉज के ऊपर जाने की कोशिश करता है। उन्होंने कहा कि maintenance दिया जाना चाहिए और इद्दत पीरियड के, और जब वो खुद को मेंटेन करने के काबिल नहीं है तो ये किया जाना चाहिए। अब इसमें जस्टिस चंद्रचूड़ थे शायद, उन्होंने इस जजमेंट में जो हाई कोर्ट का जजमेंट था maintenance के बारे में उसको अपहेल्ड किया। इसका इंपैक्ट बहुत खतरनाक है। इस जजमेंट का एक नेशनल वाइड प्रोटेस्ट हो गया, लोगों ने प्रोटेस्ट किया और जो मुस्लिम बॉडीज थी उन्होंने कहा कि ये इंटरफेरेंस है मुस्लिम personal laws में, ये कहा गया। तो पार्लियामेंट ने एक कानून पास किया जिसका नाम है Muslim women protection and, uh, protection of right of divorce act 1986, और उसमें कहा गया कि जो Section 125 है CrPC का वो इस डोमेन पे लागू नहीं होगा। तब शायद राजीव गांधी की गवर्नमेंट थी, उन्होंने ये कानून बनाया। तो इसके बहुत लोग इसको अपीजमेंट का भी केस बोलते हैं। और इस कानून के बावजूद भी Section 125 जो है वो लागू होता रहा क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है। तो इससे चीज़ें कॉम्प्लेक्स ही हुई हैं। अब इस जजमेंट में कुछ खास बात और भी थी क्योंकि इसमें पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला कि Uniform Civil Code लागू करने की जरूरत है, और साथ-साथ उन्होंने एक और प्रोविजन करा कि जो मजिस्ट्रेट है वो डायरेक्ट कर सकता है इस तरह के केसेस में वक्फ बोर्ड को। एक, अ, जो कानून बना था उसने बताया था कि वो maintenance दे। और इस पूरे के पूरे कॉम्प्लिकेटेड केस की वजह से India का जो पॉलिटिक्स है वो थोड़ा सा अलग डोमेन में चला गया। बहुत लोग का क्लेम अपीजमेंट का आया, बहुत लोग का आया कि विमेन राइट के प्रोटेक्शन के बारे में बात नहीं करेगी, बहुत लोग का क्लेम आया कि पर्सनल लॉज में इंटरफेरेंस हो रहा है। तो ये सारी मामले जो हैं ये shah bano case से जुड़े हुए हैं। आज की जो राजनीति है वो भी कहीं ना कहीं वहां से प्रभावित भी है। अब इस केस को क्रिटिकली अगर आप देखेंगे तो ये कॉन्फ्लिक्ट दिखाता है जो personal laws versus equality based law है या religion वर्सेस equality के बारे में बात करें। इसी तरह का और भी केस है, जैसे आप एक सबरीमला जजमेंट देखेंगे या उस तरह के जहां पर religion अलग तरीके से महिलाओं के स्थान के बारे में बातें कर रहा है।
संविधान अलग तरीके से बातें कर रहा है। तो संविधान वर्सेस रिलीजन के बीच में जब डिबेट होगी तब भी आप वहां पे Shah Bano Case को मेंशन कर सकते हैं। और इसकी वजह से इंपॉर्टेंट जो डिबेट्स रहे रिलीजन के ऊपर वो सारे खुल के आए हैं। तो दोस्तों और भी जो वीडियोस चाहिए, अभी हम लोग सायरा बानो केस में भी करेंगे, ट्रिपल तलाक केस जो है, लेकिन इस तरह के केसेस अगर आपको चाहिए, आपको देखने हैं, तो आपको टाइप करना है, लिख देना है यहाँ पे, आपको उन केसेस के बारे में जानकारी मिलेगी। इस केस में इतना ही, आगे बने रहिए, देखते रहिए। जय हिंद।